एकदम चिराग पासवान जी से भारतीय जनता पार्टी के नेता बात कर रहे हैं और सभी से वार्ता करने के बाद आदरणीय मांझी जी से वार्ता चल रही है। तीनों प्रत्याशी ने नामांकन किया, श्री मंगल पांडे जी, डॉक्टर लाल मोहन गुप्ता तांती जी ने और अनामिका सिंह जी।
में नामांकन करने का और विधान परिषद के सदस्य के रूप में काम करने का निर्देश दिया, तो मैं
नमस्कार, आप देख रहे हैं एक न्यूज़ चौबीस और मैं हूं स्वाति आपके साथ। भारतीय जनता पार्टी की ओर से आज बिहार विधान परिषद के लिए तीन प्रत्याशियों ने नामांकन किया, जिसमें मंगल पांडे, लाल मोहन गुप्ता और अनामिका सिंह के नाम शामिल है। वहीं इसको लेकर जब बिहार के उप मुख्यमंत्री samrat chaudhary और मंगल पांडे से पत्रकारों ने सवाल किया तो इस पर samrat chaudhary ने क्या कुछ कहा, आप इस वीडियो में सुनिए।
आज भारतीय जनता पार्टी के तीनों प्रत्याशी ने नामांकन किया, श्री मंगल पांडे जी, डॉक्टर लाल मोहन गुप्ता तांती जी ने और अनामिका सिंह जी ने। और पहले से आदरणीय मुख्यमंत्री नीतीश कुमार जी ने किया और जनता यूनाइटेड ने बहुत उम्मीदवार ने किया था। तो पूरी तरह एन डी ए के सभी उम्मीदवार ने नामांकन कर लिया है और पूरी तरह एक तरफा ये चुनाव सभी एन डी ए के प्रत्याशी जीत जाएंगे।
सर, क्या कैबिनेट एक्सपेंशन की खबर है बिहार में?
ये आदरणीय मुख्यमंत्री जी आएंगे, निर्णय लेंगे।
चिराग को लेकर सर क्या हो रहा है? चिराग जिस तरीके से कह रहे हैं।
एकदम चिराग पासवान जी से भारतीय जनता पार्टी के नेता बात कर रहे हैं और सभी से वार्ता करने के बाद आदरणीय मांझी जी से वार्ता चल रही है, उपेंद्र कुशवाहा जी से वार्ता चल रही है, पशुपति पारस जी से वार्ता चल रही है। सबसे वार्ता के बाद एक स्वरूप बनाकर तब आपको विस्तृत जानकारी दी जाएगी।
पार्टी के कार्यकर्ता के रूप में मैंने हमेशा काम किया है और पार्टी ने एक बार फिर से विधान परिषद में सदस्य के रूप में नामांकन करने का और विधान परिषद के सदस्य के रूप में काम करने का निर्देश दिया, तो मैं मैं पार्टी के निर्देश के अनुरूप आज नामांकन किया है। पार्टी के कार्यकर्ता के रूप में हमेशा काम किया हूं। अपने केंद्रीय नेतृत्व का और प्रदेश नेतृत्व का मैं हृदय से आभार व्यक्त करता हूं। जो भी मैं हमेशा कार्यकर्ता रहा हूं, बिहार में, बिहार से बाहर जब भी पार्टी ने जो जिम्मेवारी दी है।
मैंने उसका निर्वहन किया है और इस बार भी करूंगा।
तो आपने सुना बिहार के उप मुख्यमंत्री samrat chaudhary को, जिन्होंने बताया कि आज भाजपा की ओर से मंगल पांडे, लाल मोहन गुप्ता और अनामिका सिंह ने बिहार विधान परिषद के लिए नामांकन किए और साथ ही उन्होंने आगामी चुनाव को लेकर बड़ा ऐलान किया। उन्होंने कहा कि एन डी ए के जितने भी प्रत्याशी हैं वो एक तरफा चुनाव जीतेंगे। वहीं जब बिहार में कैबिनेट विस्तार को लेकर samrat chaudhary से पत्रकारों ने सवाल किया तो उन्होंने कहा कि जब नीतीश कुमार वापस आएंगे तो जल्द ही बिहार में कैबिनेट विस्तार होगा। अगला सवाल उनसे चिराग पासवान और उपेंद्र कुशवाहा की नाराजगी को लेकर किया गया कि ये दोनों लगातार एन डी ए से नाराज चल रहे हैं, ऐसा दावा किया जा रहा है। तो उस पर samrat chaudhary ने कहा कि भाजपा के जो शीर्ष नेतृत्व हैं वो इनसे लगातार वार्ता कर रहे हैं और जो भी इसका परिणाम निकल कर आएगा वो आपको बता दिया जाएगा। फिलहाल इस वक्त की खबर में इतना ही और ऐसे ही तमाम खबरों के लिए बने रहिए हमारे साथ। वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, साथ ही हमारे यूट्यूब चैनल एक न्यूज़ चौबीस को सब्सक्राइब कर ले। यदि आप हमें Facebook पर देख पा रहे हैं तो हमारे Facebook पेज को भी फॉलो करें और ऐसे ही तमाम खबरों के लिए बने रहिए हमारे साथ। धन्यवाद।